दोस्तों यह है RCM का वेजी टोमैटो सूप जो की काफी यमी है और यह प्यूसी पे अवेलेबल हो गया है आज हम इसी को लाइव बनाते हुए देखने वाले है तो वीटियो में इन तक बने रहना है और आप चैनल पर नवस्कार दोस्तों मैं आपका दूसरे वीडियो वीज से स्वागत है तो दोस्तों आज एक नया प्रोड़क लेकर हम आपके सामने हाजीर है जैसे कि इस प्रोड़क के लिए काफी लोग प्रतिक्षा कर रहे थे लेकिन मैं आपको बता देना चाहता हूँ यह नजजी कि आपके प्यूसी में अवेलेबल हो गया है जी हां हम बात मैंने वाल और अब कर लेते हैं यह 75-¸ चाहर लोग आप सपड़ कर सकते हैं कि यह पैक आपको छोल के पैन में डालना है और उसके अंदर 600 ml पानी डालना है और बस आपको इसको 3 मिनट तक उबाल लेना है उसके बाद में ग्यास तोड़ा कम कर देना है दो मिनट तक रखना है अपका सूप 5 मिनट में रेडी होने वाला है काफी इजी है और इंस्टट है और काफी अमी इसका टेस्ट है तो चलिए हम देख लेते हैं कैसे इसको बनाना है हम लाईव बना के आपको बता देंगी तो चलिए हम चलते हैं ग्यास के तरफ किचन में हम चलते हैं वीडियो में इन तक बने रहा हैं माई सिक्रेट टॉमाइटो सूप जोके नूट्रिशन वेजी सूप है एनिवेर एनिटाइम रेडी टू जस्ट पाच मिनट में ये रेडी हो जाता है और बस हमें अभी ये पाउच खोल लेना है इजी टू कोक है ये अब हम ये पाउच खोल लेंगे पुरी तरह से इसको कड कर लेंगे यहां पर निशान दिया गया है कैची का और बस हमें एक पैन में इसको डाल दिना है खोल के पूरा इसका जो अंदर मट्रेल है और उसमें हमें 600 ml पानी मिलाना है तो हम इस पैन में कड़ाई में इसको बना रहे हैं तो हम इसमें खाली कर लेते हैं कुछ इस तरह से इसका मेट्रल आता है काफी बढ़िया सा दीग रहा है कलरफुल चलिए हम उसमें खाली कर लेते हैं कड़ाई के अंदर और दोस्तों यह जो पनी है मतलब यह जो पाउच है यह मेजरमेंट है इसमें 400 ml पानी बेटता है हमें इसमें तोड़क 600 ml पानी रालना है ताकि यह चार बॉल यह सुप बनता है तो दोस्तों यह जो पाउच है यह 400 ml का है अभी हम इसको भर लेते हैं यह 400 ml हो गया है हम इसमें खाली कर लेंगे कड़ाई के अंदर तो लगबग इसमें चार बॉल सुप बनता है ये चार समिल पानी हुआ है ये चार समिल हुआ है और दो समिल पानी इसमें मिलाना है पानी हमने इसमें मिला लिया है अब हमने गया सौन कर दिया है और इसको हमें सोते कर लेना है अच्छी तरह से ताकि इसमें गिटली ये न रहे और जैसे इसको उबार आती है उसके बाद में फ्लेम लोप है हमें इसको दो मिनिट तक अच्छा से उबारना है उबाली आने के बाद में पहले दो फ्लेम हमें फास्टी रखना है और काफी कलरफुल लग रहा है सूप काफी सुगर निट भी है तो दोस्तों आप देख से रहें सामने की बहुत बढ़िया सा कलरफुल है ये और काफी इसमें से खुचबू भी इसके आ रही है हमने केवल पानी के अलबा कुछ इसमें आड़े नहीं किया है तो धीरे धीरे अभी ये उबलने को आ गया है और जैसे उबलता है ये थोड़ा सा गाड़ा होते जा रहा है और माई सिक्रेट करी गुड़ूड की कुछ बाती कुछ और है जैसे कि पहले भी वडनस और जो सूप आया था वो भी काफी बढ़िया था और ये भी काफी बढ़िया ही है इसकी खुजबूई बता रही है सुगंधी बता रही है और बिल्कुल सिंपल है बस केवल पानी मिलाना है और आपको उबाल लेना है लगबग चार सुब बॉल इसमें बनते है चार लोग आपसे उखर सकते है और प्राइस भी काफी रिजनेवल है इसका तो दोस्तों आप सामने देख सकते है फाइनल ये लेडी हो गया है उबाल इसको आ गई है और काफी कलरफूल ये हो गया है आप देख सकते है अब थोड़ा सा हम टेस्ट करके देखेंगे क्या ये मतलब सूप का टेस्ट तो बढ़िया तो रहेगा है माई सिग्रेट का ही है लेकिन फिर भी टेस्ट करेंगे बहुत बढ़िया दोस्तों होटल पे जैसा सूप बनता है वैसा ही बिल्कुल एंट तब यमी लग रहा है बस इसमें ब्रेड क्रम चाहिए थे जोके हमारे पास ब्रेड अवलेबल नहीं है लेकिन खेर शोप काफी अच्छा हुआ है आपने अभी तक टेस्ट नहीं किया है दोस्तों तो जल से जल पास के प्यूसी में जाना है तो और सियम का विजी टोमाटो सूप प्यूसी पर अविलेबल हो गया है जल से जल आपको प्यूसी जाके इसको टेस्ट करना है और इसका वीडियो हमारे चैनल पर अविलेबल हो गया है लिंक को एक नम्बर हुआ है काफी बढ़िया है और एकदम होटूल के जैसा है और हमने कुछ भी इसमें आड़ नहीं किया है केवल हमने पानी डाला है तो अभी तक आपने ये टेस्ट नहीं किया है तो जल से जल आपके पास वाले फ्यूशी में जाए और वहाँ से वेची टोमेड़ सूप लेके आए और जरूर जरूर ट्राइ करें और इसमें चार सूप बाल बनता है चार लोग को आप से उप कर सकते हैं आप भी पीजिए आपके जो दोस्त है या फिर आपके घरवाल है उनको भी पिलाईए तो दोस्तो आपके आज का वीडियो आपको पसंदाया होगा पसंदाया तो दोस्तो वीडियो को लाइक करना है ज्यादा ज्यादा आपके जो डारेक से लरेम में से शेर कर देना है और आप चैनल पे नहीं सिस्क्राइब नहीं कि अज़र सिस्क्राइब कर ले रहा है तो चलिया दोस्तों आज के लिए अगली बार मिलते हैं नए डॉपक के साथ तब टक्रिए जै जै भारत बंदे मात्या जै आर्चिया इस समय की दोड में चले समाने के संग आर्चिया आर्चिया